सब्सक्राइब कीजिए STAR INFOTECH channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए।
ये पावर ऑन बटन है, ये पावर ऑफ बटन है। यहाँ पे इमरजेंसी है, इमरजेंसी को रिलीज करना है। कीबोर्ड डिटेल्स में हमारा पहला बटन है साइकिल स्टार्ट। साइकिल स्टार्ट यानी कि प्रोग्राम रन करना है हमें। नेक्स्ट बटन है साइकिल स्टॉप। अभी इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। समझ लो आपने साइकिल स्टार्ट कर दिया और कुछ गलत है तो आप साइकिल स्टॉप कर सकते हो, यहाँ पे मशीन आपका रुक जाएगा। इसके लिए इसका इस्तेमाल होता है। इस तरह से आपका मशीन रुक जाएगा। जिस तरह से हमने साइकिल स्टॉप का इस्तेमाल किया, आपको मशीन रोकना ही है तो आप इमरजेंसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो अभी मैं दिखा देता हूँ। समझ लो साइकिल स्टार्ट किया, मशीन को आपको रोकना है, आप इमरजेंसी दबा सकते हो। इमरजेंसी दबाएंगे तो मशीन यहाँ पे रुक जाएगी। इमरजेंसी को वापस रिलीज कर दीजिए, ऑन कीजिए, रीसेट कर दीजिए, टूल को रेफरेंस कर दीजिए, वापस जॉब निकाल के जॉब आप लगा सकते हैं और वापस साइकिल स्टार्ट कर सकते हैं। अभी हमने देखा कि साइकिल को रोकने के लिए आप साइकिल स्टॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं, इमरजेंसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसी तरह से आप रीसेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। साइकिल स्टार्ट कर दिया, प्रोग्राम रन हो रहा है, आपको रोकना है, आप रीसेट दबाएंगे तो भी आपका मशीन रुक जाता है। यानी कि तीन बटन दिए गए आपको, साइकिल स्टॉप, इमरजेंसी और रीसेट। हमारा अगला बटन है ऑप्शनल स्टॉप। अभी इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। समझ लो आपके प्रोग्राम में 4 या 5 टूल वर्किंग कर रहे हैं, आपको देखना है कि एक एक टूल आपको छोड़ना है, तो आप क्या कर सकते हो कि ऑप्शनल स्टॉप ऑप्शन जो रहेगा उसको ऑन कर दीजिए और उसके बाद साइकिल स्टार्ट कीजिए। अभी हमारा एक टूल वर्किंग कर रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे उसका जब वर्किंग खत्म हो जाएगा, प्रोग्राम में M01 दिया है, M01 का मतलब है ऑप्शनल स्टॉप। ये बटन है, इसको ऑन कर देंगे तो ये कोड के ऊपर आने के बाद आपका प्रोग्राम रुकने ही वाला है।
यहाँ पे M01 पे मशीन रुका हुआ है क्योंकि ऑप्शन स्टॉप ऑन है। अभी समझ लो आपको आगे छोड़ना है, आप क्या कर सकते हैं, ऑप्शन स्टॉप आप बंद कीजिए और साइकिल स्टार्ट कीजिए, प्रोग्राम आगे रन होगा और रुकेगा भी नहीं। मैं आशा करता हूं कि ऑप्शन स्टॉप के बारे में आपको समझ आ गया होगा। अभी हम आगे जाते हैं। अगला बटन है पोजीशन। ये बटन को आप प्रेस कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पोजीशन बटन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पोजीशन में एक्स और जेड एक्सिस की मूवमेंट दिखाई दे रही है। नीचे कुछ डेटा है Operator की जानकारी के लिए चाहिए रहता है। यहाँ पे पार्ट काउंट है। पार्ट काउंट यानी कि Operator ने अभी तक कितने जॉब किए रहे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। साइकिल टाइम है, प्रोग्राम रन करने के बाद कितना टाइम हो चुका है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अभी समय कितना हुआ है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। फीड क्या है, स्पिंडल का स्पीड क्या है वो आपको पूरा यहाँ पे दिखाई देगा। जिस तरह से अंदर वर्किंग होगा उस तरह से यहाँ पे आपको वो दिखाई देगा। यहाँ पे एल है, एल यानी कि लोड, स्पिंडल के ऊपर जो कटिंग का लोड रहता है वो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। पोजीशन में तीन स्क्रीन रहते हैं, एब्सोल्यूट, रिलेटिव, ऑल। अभी हम एब्सोल्यूट देख चुके हैं। रिलेटिव यानी कि इंक्रीमेंटल में जो कोऑर्डिनेट रहेंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। ऑल स्क्रीन में जाएंगे तो आपको एब्सोल्यूट, रिलेटिव, मशीन जीरो से और डिस्टेंस टू गो यानी कि जो ब्लॉक रन हो रहा है उसमें जो डिस्टेंस वो वर्किंग कर रहा है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और बाकी का जो डाटा है वो सेम टू सेम रहेगा। पोजीशन की देख ली, अभी हम देखेंगे प्रोग्राम। यहाँ पे प्रोग्राम बटन है। प्रोग्राम बटन दबाने के बाद नीचे चार ऑप्शन आएंगे, प्रोग्राम, फोल्डर, नेक्स्ट, चेक। उसमें से प्रोग्राम ऑप्शन अभी चालू है। यहाँ पे आपको जो रनिंग प्रोग्राम रहेगा वो आपको दिखाई देगा। उसके आगे का ऑप्शन है फोल्डर। फोल्डर में जाएंगे तो आपको प्रोग्राम की जो लिस्ट रहेगी वो दिखाई देगी। उसके आगे नेक्स्ट है। यहाँ पे प्रोग्राम जब रनिंग चालू रहता है तो करंट ब्लॉक यानी कि चालू ब्लॉक कौन सा है और नेक्स्ट ब्लॉक यानी कि आने वाला ब्लॉक कौन सा है, वो दो ब्लॉक आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं। चेक स्क्रीन जिसमें प्रोग्राम के 10-12 ब्लॉक पोजीशन में जो आपने देखा है relative, absolute, machine zero, distance to go, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पार्ट काउंट या रन टाइमिंग कितना हुआ है, साइकिल टाइमिंग कौन सा है, कितना हुआ है, यानी कि पोजीशन और प्रोग्राम दोनों का मिला के यहाँ पे एक स्क्रीन बनाई हुई है, वो चेक स्क्रीन है। Operator को ज्यादा तो यही स्क्रीन इस्तेमाल होती है। यहाँ पे G-Code दिखाई दे रहे हैं, जो प्रोग्राम में अभी इस्तेमाल किए हुए हैं वो भी दिखाई दे रहे हैं। पोजीशन का डाटा है, प्रोग्राम का डाटा है, सभी डाटा यहाँ पे Operator को जो चाहिए रहता है वो दिखाई दे रहा है, इसलिए ज्यादातर इसका इस्तेमाल होता है। हमारा अगला बटन है ऑफसेट।
ऑफसेट बटन दबाने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, वेयर ऑफसेट और दूसरा है ज्योमेट्री ऑफसेट। यहाँ पे बैक और फ्रंट की रहती है, बैक की दबाएंगे तो आपको यहाँ पे तीसरा ऑप्शन आ जाएगा वर्क। पहले हम देखते हैं ऑफसेट में। ऑफसेट में दो स्क्रीन रहती है, वेयर और ज्योमेट्री। वेयर ऑफसेट जो है वो अगर आपका टूल का इंसर्ट वेयर हो गया है, आपको कुछ करेक्शन देना है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं। ज्योमेट्री ऑफसेट, टूल का जो ऑफसेट लिया है हमने वो यहाँ पे हम ले सकते हैं, यहाँ पे हम भर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है वर्क। वर्क में हम G54, G55, G56 ये जो कोड है ये कोड हम यहाँ पे देख सकते हैं। ऑफसेट बटन में हमने ये तीन मेनू देख लिए, वेयर, ज्योमेट्री और वर्क। इसका पूरा डिटेल देखने के लिए हम आगे एक वीडियो बनाने वाले जिसमें आपको डिटेल में पूरा नॉलेज दिया जाएगा। तो डिटेल्स के आज के चैप्टर में हमने cycle start, cycle stop, emergency, reset, position, program और ऑफसेट के बारे में जाना है। अभी बहुत सारी कीज है जो हम आपको सिखाने वाले हैं। आशा करता हूँ कि जो हमने डिटेल आपको बताई है आपको पसंद आया होगा। अगले एपिसोड में हम बाकी के कीज की डिटेल आपको दे देंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। और जाते जाते मैं आपको और एक बटन बताने वाला हूँ, वो है ऑफ। Good bye.